तो स्टेट बैंक का atm card kitne दिनों में मिलता है और अगर आपको अभी तक atm card नहीं मिला है तो आप लोग जल्दी में कैसे ले सकते हो। और अगर atm card आप लोग अप्लाई किए हुए काफ़ी दिन हो गया, जैसे दो महीना, चार महीना, छः महीना हो गया और अभी तक आपको atm card नहीं मिला है तो क्यों नहीं मिला है, इस वीडियो में आप लोग को कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं। और साथ में अगर मान लीजिए काफ़ी दिन हो गए तो आप लोग को अप्लाई कैसे करना होगा, री अप्लाई करने का क्या प्रोसेस है और कहाँ पर आप लोग को थोड़ा सा चेंज करना होगा जिससे कि आप लोग को atm card ईजिली मिल जाए और मुझे atm card kitne दिनों में मिला है इस पर भी डिस्कस आप लोग के साथ करने वाले हैं। तो हे गाइस, स्वागत है आप सभी का एक और शानदार वीडियो में। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले बात कर लेते हैं कि atm card आप लोगों ने किस तरीके से अप्लाई किया है। देखिए, पहला तो होता है कि आप लोग ऑफलाइन atm card अप्लाई करते हो, जैसे कि आप लोग अपने होम ब्रांच में जा कर के atm card अप्लाई करते हो, ठीक है। लेकिन सेकंड ये होता है कि लोग ऑनलाइन भी अप्लाई करते हैं। तो आप लोग एक काम कर किया करो कि जब भी atm card अप्लाई किया करो तो ऑनलाइन के चक्कर में ना पड़ा करो, क्योंकि देखो यार एक्चुअली में आजकल के बैंक में, स्टेट बैंक में स्पेशली ये होता है कि जो उन लोग के पास कागजी कार्य कार्यक्रम रहता है, ठीक है, यानी कि कागजी कार्य जो होता है, ठीक है, ऑफलाइन जो वर्क होता है उसे तो कंप्लीट कर नहीं पाते हैं, तो वो लोग ऑनलाइन काम कैसे कर पाएंगे, ठीक है। मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि जब आप लोग ऑनलाइन atm card अप्लाई करते हो ना, तो वो रिक्वेस्ट सबसे पहले आपके होम ब्रांच में आता है। होम ब्रांच में वो रिक्वेस्ट आने के बाद जब वो लोग फॉरवर्ड करते हैं तो वो आ, मतलब जहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग यूनिट होती है atm कार्ड्स की, वहाँ पर जाता है। देन वेरीफाई होने के बाद आप लोगों का atm card बनता है, ठीक। लेकिन जब इन लोग को यहाँ पर ऑफलाइन काम में ही फुर्सत नहीं है, इतना ही काम इन लोगों से नहीं हो पा रहा है, तो वो लोग ऑनलाइन वाले पर कैसे एक्शन लेंगे, ठीक है। तो इसलिए कभी-कभी ऐसा होता है कि हम लोग ऑनलाइन atm card अप्लाई कर देते हैं, लेकिन अप्लाई करने के बावजूद चार महीना, छः महीना, दस महीना के बावजूद भी atm card हम लोग को नहीं मिल पाता है, ठीक है। तो देखिए, दूसरा रीज़न तो ये आप लोग मैंने आप बता दिया, ठीक। और तीसरा रीज़न ये है कि देखो, हम लोग अगर कहीं online atm card, offline atm card apply करते हैं अपने होम ब्रांच में जा कर के, तो atm card देखिए आने का चांसेस रहता है बीस से पंद्रह से बीस दिन, ठीक है। इस, इस इतने दिन में आप लोग का atm card हंड्रेड परसेंट आ जाना चाहिए, ठीक। तो ऐसे में आप लोग को दो जगह जा कर के चेकआउट करना है। पहला तो आप लोग को अपने पोस्ट ऑफिस में जा कर के चेकआउट करना है कि आपके पोस्ट ऑफिस में आया है या फिर नहीं आया है। atm card अप्लाई करने के दो चार दिन बाद ही जा कर के सीधे अपने पोस्टमैन से कांटेक्ट कर लेना है कि सर इस नाम से atm card आएगा और मुझे प्रोवाइड कर दीजिएगा, ठीक है। इससे ये होगा कि उनके दिमाग में रहेगा और आप लोगों का atm card वो लोग इजीली आपको प्रोवाइड कर देंगे, वो लोग रिटर्न नहीं करेंगे, ठीक। और देखिए ऐसा इसलिए होता है क्योंकि देखिए जो atm card आता है ना, केवल आपका नाम लिखा रहता है, जैसे मेरा नाम है तो केवल atm card पर आपका नाम लिखा रहता है, आपका एड्रेस लिखा रहता है, अगर और आपके पिता वगैरह का नाम नहीं लिखा रहता है, ठीक। तो अगर बाई मिस्टेक आपका एरिया बड़ा है, आपका ग्राम सभा ग्राम पंचायत अगर आपका बड़ा है, तो पोस्टमैन को, डाकिया को हो सकता है आपको खोजने में परेशानी हो, तो वो लोग क्या करते हैं, या तो रिटर्न कर देते हैं या तो फिर आपके होम ब्रांच में ले जा कर के जमा कर देते हैं, ठीक। तो यही रीज़न है कि आप लोग को atm card नहीं मिल पाता है, ठीक है। तो आप लोग एक काम किया करो कि जब भी atm card आए तो पहला, जैसा कि मैंने आप लोग बताया, पोस्टमैन के पास जाकर के कॉन्टैक्ट करना है, और दूसरे में आप लोग को अपना जो भी आ, मतलब होम ब्रांच रहेगा वहाँ पर जा कर के कॉन्टैक्ट करना है, ठीक है। वहाँ पर देखिएगा कि सबका atm card वगैरह आया रहता है, तो आप लोग वहाँ पर जा कर के ज़रूर चेकआउट कीजिएगा कि कहीं मेरा atm card यहाँ तो नहीं आया है, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे लगभग 40 से 50% केस में ऐसा होता है कि पोस्टमैन के पास जो भी atm card आता है तो पोस्टमैन लोग जब असमर्थ हो जाते हैं फाइंड आउट करने में, तो वो लोग होम ब्रांच में जा कर के जमा कर देते हैं, ठीक है, ताकि जो भी कस्टमर है जिसका atm card है वो लोग बैंक से ईजिली ले ले। तो I hope इस वीडियो से आप लोग को हेल्प मिला होगा। और दूसरी बात, बात कर लेते हैं कि कितने दिनों में मिलता है, ठीक। तो जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि atm card जैसे ही वहाँ पर फॉरवर्ड कर दिया जाता है तो atm card बनने में 2 से 3 दिन लगते हैं। इसके बाद आपके होम एड्रेस के लिए डिलीवर कर दिया जाता है, जिससे करीबन एक हफ्ते से डेढ़ हफ्ते के बीच में आपके होम एड्रेस पर आ जाता है, ठीक है, अगर सब कुछ सही रहा तो। आप लोग एक और काम किया करो कि जब भी atm card online offline apply करो, ठीक है, तो फॉर्म भरते समय आप लोग अपने एड्रेस के बगल में ही अपना कॉन्टैक्ट नंबर दे देना ज़रूर। इससे ये होगा कि जब भी आपका atm card आता है तो जो पोस्टमैन है आपका नंबर दिखेगा और उस पर एड्रेस रहेगा, एड्रेस के साथ नंबर रहेगा, ठीक है, तो उस नंबर पर कॉल करके आपसे कांटेक्ट कर लेगा और आपको atm card provide कर देगा। तो इस वीडियो में यहीं तक, मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में नए Solution के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।